गुड मॉर्निंग क्लास आज का हमारा टॉपिक है S R flip flop last lecture में हमने बेसिक फ्लिप फ्लॉप या लैच को पढ़ा था, कैसे लैच वर्क करता है। तो हमारा जो फ़र्स्ट फ्लिप फ्लॉप है that is S R flip flop और इसको हम कहते हैं सेट रीसेट फ्लिप फ्लॉप अगर हमारे पास टू इनपुट्स हैं तो उसमें जो हमारी आउटपुट होंगी टू वो हमारी क्या होंगी? क्यू एंड क्यू बार और जो हमारी टू इनपुट्स होंगी वो होंगी सेट और रीसेट तो एक जो भी हमारी आउटपुट होगी, दूसरी आउटपुट उसकी कॉम्प्लीमेंट होगी। <clears throat> That is the block diagram of S R flip flop S और R S for set and R for reset and we have two outputs Q and Q bar और मैंने पीछे पढ़ाया था कि अगर हम नॉर गेट यूज़ करते हैं तो हम पहले यहाँ पे आर लेंगे और यहाँ पे एस लेंगे और अगर हम नैंड गेट यूज़ करते हैं तो यहाँ पे एस लेंगे और यहाँ पे आर लेंगे सर्किट के अंदर, ठीक है? तो क्योंकि हम यहाँ पे नैंड गेट को ही यूज़ करके अपना सर्किट बना रहे हैं तो यहाँ पे हम एस लेंगे और यहाँ पे हम आर लेंगे। तो इस लैच की हेल्प से हम फ्लिप फ्लॉप की वर्किंग करते हैं और for input through that latch हम फाइंड आउट करें हमारे प्रीवियस आउटपुट को एज ए इनपुट यूज़ कर रहे हैं। लेकिन अगर हमें इनपुट करना है प्री इंस्टेंट इनपुट के लिए हम एक और नैंड गेट को अप्लाई करते हैं तो यहाँ पे हम दो नैंड गेट और यूज़ करेंगे सो that कि हमारा एक फ्लिप फ्लॉप वर्किंग आ सके, ठीक है? तो यहाँ पे हमारी सेट और रीसेट फॉर इंस्टेंट इनपुट हमने यहाँ पे एक नैंड दो नैंड गेट और ले लिए और ये हमारा लैच है जिसके थ्रू हम प्रीवियस आउटपुट को एज ए इनपुट यूज़ करेंगे। तो ये हमारा एक ब्लॉक डायग्राम हम कह सकते हैं कि that is a block diagram of S R flip flop and that is the basic diagram of S R flip flop अब हमारे पास एस आर फ्लिप फ्लॉप के अंदर या कोई भी फ्लिप फ्लॉप हम यूज़ करते हैं तो उसके अंदर हमारे पास पॉसिबल कॉम्बिनेशंस क्या क्या होंगे हमारी इनपुट के और क्या क्या हमारे आउटपुट आएँगे। देखिए एस आर के अंदर देखो मैंने बताया था कि हमारे पास दो स्टेट होती हैं सेट और रीसेट तो यहाँ पे देखो तो यहाँ पे देखो एस और आर के अंदर अगर हमारी ज़ीरो ज़ीरो वैल्यू रहती है तो ज़ीरो ज़ीरो वैल्यू में हमारे पास दो ऑप्शंस आते हैं, या तो क्यू की वैल्यू ज़ीरो हो या क्यू की वैल्यू वन हो। अब क्यू की वैल्यू ज़ीरो होगी तो क्यू बार की वैल्यू वन होगी और क्यू की वैल्यू वन होगी तो क्यू बार की वैल्यू ज़ीरो होगी। तो ये हम मान के चलते हैं कि ये हमारी जो भी आउटपुट आएगी यहाँ पे, ये हमारी प्रीवियस स्टेट और हमें इसकी नेक्स्ट स्टेट या फाइनल स्टेट फाइंड आउट करनी है। ठीक है? तो अगर हमारे पास एस और आर के अंदर ज़ीरो ज़ीरो वैल्यू हो और क्यू में ज़ीरो वैल्यू हो और क्यू बार में वन वैल्यू हो तो क्या फाइनल स्टेट आएगी या नेक्स्ट स्टेट आएगी? और अगर क्यू में वन है और क्यू बार में ज़ीरो है तो हमारी नेक्स्ट स्टेट क्या आएगी? ऐसे ही ज़ीरो वन में अगर हमारी क्यू की वैल्यू ज़ीरो हो और क्यू की वैल्यू वन हो तो हमारी क्या नेक्स्ट वैल्यू आएगी? ऐसे ही वन ज़ीरो के दो केस हो जाएँगे और ऐसे ही वन वन के दो केस। तो ये हमारी टोटल क्या बनेगी? हमारी ट्रुथ टेबल बनेगी किसी भी फ्लिप फ्लॉप की। ये सारी स्टेट्स हमें फाइंड आउट करनी है कि जब हम इनपुट के अंदर ये वैल्यूज़ डालते हैं, क्योंकि दो इनपुट है तो पॉसिबल कॉम्बिनेशंस चार ही होंगे, लेकिन क्योंकि हमारे पास दो आउटपुट हैं, <clears throat> एक बार हमारे पास क्यू की वैल्यू ज़ीरो और वन रहेगी तो उसके अकॉर्डिंग ही हमें उसकी नेक्स्ट स्टेट को फाइंड आउट करना है। तो ये हमारी ट्रुथ टेबल रहेगी किसी भी फ्लिप फ्लॉप की।
अब हम वन बाय वन सारे जो इसके स्टेट्स हैं उनको डिस्कस करते हैं कि कौन कौन से केस हैं और कौन कौन से हमारे पास उनके क्या क्या आउटपुट आएंगे। तो फर्स्ट देखिए, फर्स्ट केस क्या है हमारे पास, <clears throat> जब हमारे पास सेट कर लेते हैं इसको थोड़ा, हम्म, जब हमारे पास S के अंदर ज़ीरो वैल्यू हो और R के अंदर वन वैल्यू हो और Q में हम ज़ीरो डालें तो हमारे पास कैसे ये सर्किट वर्क करेगा, कैसे ये एस आर फ्लिप फ्लॉप चलेगा। अगर S के अंदर ज़ीरो है और R के अंदर वन है तो यहाँ से हमने जो एक एक्स्ट्रा नैंड गेट लगाया है उससे हमारी ये ज़ीरो वैल्यू वन हो जाएगी और वन वैल्यू ज़ीरो हो जाएगी। क्योंकि Q के अंदर हम ज़ीरो वैल्यू लेके चल रहे हैं तो यहाँ से हमें Q की वैल्यू क्या मिल जाएगी, ज़ीरो ज़ीरो मिल जाएगी। जब हमारे नैंड गेट में ज़ीरो ज़ीरो वैल्यू होती है तो हमारा आउटपुट क्या आता है, वन आता है। तो अब हमारे पास यहाँ पे वन वैल्यू आ गई, यहाँ पे हमें वन वैल्यू मिल गई। <clears throat> इसका मतलब हमारे पास previous output as a input यहाँ पे क्या चला गया, वन चला गया। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, जब हमारी वन वन वैल्यू आएगी तो यहाँ पे हमारी क्या वैल्यू आ जाएगी, ज़ीरो, क्योंकि जब नैंड गेट में वन वन वैल्यू होती है तो आउटपुट क्या होता है, ज़ीरो। तो हमारे पास देखो क्या वैल्यू आ गई, क्यू में ज़ीरो वैल्यू आ गई और क्यू बार में वन वैल्यू आ गई। तो अब हमारे पास जो आउटपुट है वो क्या है, ज़ीरो और वन। क्योंकि क्यू में ज़ीरो वैल्यू है और ज़ीरो रिप्रेजेंट करता है रीसेट स्टेट को, तो हम कहेंगे कि ये हमारे पास कौन सा आउटपुट क्या आया, हमारे पास रीसेट स्टेट आया। क्योंकि ज़ीरो और वन वैल्यू डाली है और आउटपुट भी ज़ीरो और वन ही आया, तो हम इसको क्या कहेंगे कि कौन सा केस है, ये हमारे पास स्टेबल आउटपुट का केस है कि हमारी आउटपुट चेंज नहीं हुई, वही ज़ीरो वन रही, तो ये हमारे पास स्टेबल स्टेट हुई। लेकिन हमारे पास क्योंकि क्यू में ज़ीरो है तो ये कौन सी स्टेट आ गई, आ गई हमारे पास रीसेट स्टेट आ गई। ठीक है क्लास, आई थिंक ये समझ आया होगा सबको। नेक्स्ट देखो, अगर एस के अंदर ज़ीरो और आर के अंदर वन हो और क्यू में मैं वन वैल्यू डालूँ, तो पहले देखो हम वही वैल्यू को कंसीडर करते हैं जिसकी वैल्यू वन है, तो यहाँ से वन का ज़ीरो हो गया और ज़ीरो का वन हो गया, क्यू की वैल्यू वन है तो यहाँ से हमारे पास ज़ीरो वन गया तो यहाँ पे भी वैल्यू क्या आ गई, वन आ गई। ठीक है, तो अब यहाँ पे भी वन वैल्यू है और यहाँ पे भी वन वैल्यू, तो ये तो कंसीडर नहीं होगा। तो यहाँ से जब हम वन को एज ए आउटपुट लेंगे तो यहाँ पे क्या वैल्यू आएगी, वन वन की ज़ीरो, तो यहाँ पे क्या बन गई, ज़ीरो। तो देखो क्यू में ज़ीरो वैल्यू आ गई और क्यू बार में वन वैल्यू आ गई, तो ये भी कौन सी स्टेट हो गई हमारी, स्टेबल स्टेट आ गई, क्योंकि ज़ीरो वन था और ज़ीरो वन ही आया, क्योंकि क्यू में ज़ीरो वैल्यू है तो कौन सी स्टेट आ गई, रीसेट स्टेट आ गई। तो जब भी हमारी एस के अंदर ज़ीरो और आर के अंदर वन वैल्यू होगी तो हमारी हमेशा कौन सी स्टेट आएगी, रीसेट स्टेट आएगी, क्योंकि क्यू के अंदर हमेशा ज़ीरो वैल्यू आ रही है। ठीक है, तो ये कौन सी स्टेट को रिप्रेजेंट करेगा, रीसेट स्टेट को प्रेजेंट करेगा, जब भी हमारा सेट ज़ीरो और रीसेट वन होगा। आई थिंक क्लियर हो गया होगा सबको ये केस। अब देखते हैं केस टू। केस टू में देखो, अगर मेरे पास एस के अंदर मैं वन वैल्यू डालूँ और आर के अंदर ज़ीरो वैल्यू डालूँ, और फर्स्ट केस ले रही हूँ मैं क्यू की वैल्यू ज़ीरो, एस के अंदर वन और आर के अंदर ज़ीरो <clears throat> क्यू की वैल्यू ज़ीरो डाली। देखो, यहाँ से वन का क्या हो गया? ज़ीरो हो गया और यहाँ से ज़ीरो का क्या हो गया? वन हो गया। तो हमें पता है नैंड गेट में अगर एक भी वैल्यू ज़ीरो होती है तो हमारा आउटपुट क्या आता है? वन आता है, ठीक है ना? हम ऐसे भी कर सकते हैं इसको, अगर हम वन वाली वैल्यू को पहले अगर हम रन करना चाहें तो डायरेक्ट, और अगर हम चाहते नहीं, हम क्यू, हमें कंफ्यूजन होता है तो क्यू की वैल्यू को ज़ीरो लेके चलना तो इसको भी पहले कर सकते हो। तो क्यू की वैल्यू को यहाँ पे ज़ीरो लोगे तो एज ए इनपुट यहाँ पे ज़ीरो आ गया, और अगर वन और ज़ीरो है, वन और ज़ीरो है तो यहाँ पे वैल्यू क्या आएगी? वन आएगी, ठीक है। <clears throat> तो यहाँ पे वैल्यू वन आ गई, तो यहाँ पे वैल्यू वन आई तो यहाँ पे वैल्यू वन से यहाँ पे क्या चला गया? वन चला गया, और ज़ीरो, यहाँ पे ज़ीरो था तो ज़ीरो और वन यहाँ पे क्या आ गया? फिर से वन आ गया, ठीक है। लेकिन दोनों पे हम वन वन वैल्यू को अलाउ नहीं कर सकते तो एक बार और चलेगा। यहाँ पे हमारी वैल्यू क्या आ गई? वन आ गई, तो वन वन किया तो यहाँ पे क्या आ गया? ज़ीरो, और ज़ीरो यहाँ पे गया तो ज़ीरो ज़ीरो पे हमारी वैल्यू क्या आ गई? वन आ गई, ठीक है। तो <clears throat> हमारे पास क्या वैल्यू आ गई? वन। यहाँ पे हमारी क्यू की वैल्यू वन हो गई और क्यू बार की वैल्यू ज़ीरो, जबकि हमने यहाँ पे देखो सेट में वन डाला था, रीसेट में ज़ीरो डाला था, तो यहाँ पे भी हमारा देखो कौन सा स्टेट आ गया, वन है तो यहाँ पे कौन सी स्टेट आ गई हमारी? सेट स्टेट। यहाँ पे भी कोई चेंजेस नहीं हुए हमारे, जो हमने इनपुट डाली थी वही हमें एज ए आउटपुट मिली, लेकिन क्यू के अंदर क्योंकि सेट स्टेट आई है तो इसको हम क्या कहेंगे कि ये कौन सी है? सेट स्टेट आ गई, ठीक है। तो अगर ऐसा होता है कि दोनों ही जगह पे वन वन वैल्यू आ जाती है, इसमें कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है, उसको हम रिकंसीडर करके उसकी आउटपुट फाइंड आउट करेंगे जब तक कि हमें कॉम्प्लीमेंट्री आउटपुट नहीं मिल जाता। उस वन वन को हम एग्जीक्यूशन में नहीं ले सकते क्योंकि ये अलाउड नहीं है, ठीक है क्लास। तो अब नेक्स्ट स्टेट देखो, नेक्स्ट इसका देखो, अगर मैं एस के अंदर वन वैल्यू डालती हूँ और आर के अंदर ज़ीरो वैल्यू डालती हूँ और क्यू के अंदर वन वैल्यू डालती हूँ, तो देखो यहाँ से एस की वन वैल्यू, are की ज़ीरो, यहाँ से वन का ज़ीरो हो गया और ज़ीरो का वन हो गया। क्यू में मैंने वन वैल्यू डाली थी तो यहाँ से वन वन का क्या आ गया? ज़ीरो, यहाँ से ज़ीरो जाएगा तो ज़ीरो ज़ीरो का क्या आ गया? वन। तो यहाँ पे मेरी फिर से वही स्टेट आ गई, क्यू में वन और क्यू बार में ज़ीरो। तो ये कौन सी स्टेट आ गई मेरी? सेट स्टेट। तो जब हमारे पास एस के अंदर वैल्यू वन होगी और आर के अंदर वैल्यू ज़ीरो होगी तो मेरे पास कौन सी स्टेट आएगी? सेट। और जब मेरे पास एस के अंदर ज़ीरो होगी और आर के अंदर वन होगी तो कौन सी स्टेट आएगी? रीसेट स्टेट। चाहे क्यू की वैल्यू वन हो और चाहे क्यू की वैल्यू ज़ीरो हो, मेरे पास स्टेट दोनों सेम आएंगी। क्लियर है क्लास? I hope ये टॉपिक यहाँ तक समझ आया होगा। नेक्स्ट टू स्टेट जो हैं वो हम नेक्स्ट क्लास में कवर करेंगे। Okay class, take care.